नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बाबा धाम में दूसरी सोमवारी को दो लाख इकहत्तर हजार कांवरियों ने किया जलार्पण। श्रावण मास के दूसरी सोमवारी पर पूरा बाबा नगरी गेरुआधारी कांवरियों से पटा रहा। पूरे शहर में बोलबम की जयकारा गूंज रही थी। सुबह से बारिश के फुहारों ने कांवरियों को काफी राहत पहुंचाई। सुबह से मौसम ऐसा रहा मानो बाबा भोलेनाथ स्वयं भक्तों को राहत की कृपा बरसा रहे हो। जलार्पण करने आए कांवरियों की जनसैलाब रविवार की रात से उमड़ पड़ी। कांवरियों रविवार की रात को 10 बजे से ही कतार में लगने लगे थे। रात दो बजे तक कांवरियों की कतार बाबा मंदिर से 12 किलोमीटर दूर तक एक बार फिर कुमैठा स्टेडियम तक पहुंच गई थी। बता दें, सोमवार को शाम के करीब छः बजे तक कड़ी सुरक्षा घेरे में दो लाख इकहत्तर हज़ार छः सौ सोलह कांवरियों ने बाबा पर जलाभिषेक कर मंगल कामना की। इसमें मुख्य अर्घा से एक लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ सत्तावन, वहीं बाह्य अर्घा से नवासी हज़ार छः सौ उनसठ भक्तों ने जल चढ़ाया। Jharkhand में 28 और 29 जुलाई को कई जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। 28 जुलाई को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में धनबाद, गिरिडीह, देवघर, dumka, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं 29 जुलाई को उत्तरी भाग में पलामू से लेकर साहिबगंज के बीच कुछ जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। ऐसा Jharkhand से होकर गुजर रहे मानसून टर्फ लाइन और आसपास में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से होगा। बता दें, अभी राजस्थान से लेकर बंगाल की खाड़ी तक निम्न दबाव का प्रभाव है। इसके असर से सोमवार को कई जगहों पर बारिश हुई। Jharkhand में सुखाड़ से काम की तलाश में दूसरे राज्य जा रहे मजदूर। सुखाड़ की आशंका ने एक बार फिर किसानों को घर से दूर जाने के लिए विवश कर दिया है। बता दें, काम की तलाश में लोग बाहर निकलने लगे हैं। पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, पश्चिम बंगाल और दिल्ली जाने वाली ट्रेन इनकी भीड़ से भरने लगी है। आमतौर पर मजदूरों का पलायन धान रोपनी के बाद होता था, लेकिन सुखाड़ की आशंका ने सावन में ही उन्हें गांव घर छोड़ने के लिए विवश कर दिया है। बता दें, गढ़वा जिला से एक अनुमान के अनुसार काम की तलाश में विभिन्न गांवों से अढ़ाई लाख से अधिक लोग पलायन कर चुके हैं। काम की तलाश में बाहर जाने वाले लोगों की भीड़ प्रखंड मुख्यालय के बस स्टैंड से लेकर जिला मुख्यालय के अंतर्राज्यीय बस स्टैंड और रेलवे स्टैंड पर दिखने लगी है। जोहार शब्द से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का शुरू हुआ संबोधन। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अपने संबोधन की शुरुआत जोहार शब्द से की है। साथ ही बिरसा मुंडा और संताल विद्रोह का भी जिक्र किया। उन्होंने संबोधित करते हुए कहा, जोहार, नमस्कार। मैं भारत के समस्त नागरिकों की आशा, आकांक्षा और अधिकारों की प्रतीक इस पवित्र संसद से सभी देशवासियों का पूरी विनम्रता से अभिनंदन करती हूँ। आपकी आत्मीयता, विश्वास और आपका सहयोग मेरे लिए इस नए दायित्व को निभाने में मेरी बहुत बड़ी ताकत होंगे।
Jharkhand की राज्यपाल रह चुकी द्रौपदी मुर्मू ने संबोधन की शुरुआत जोहार नमस्कार से की। साथ ही उन्होंने अपने संबोधन में भगवान बिरसा और संताल विद्रोह का भी जिक्र किया है। आदिवासी समाज में जोहार शब्द काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। बता दें, जोहार शब्द का इस्तेमाल आम बोलचाल में नमस्कार शब्द की तरह किया जाता है। आदिवासियों की ओर से इस्तेमाल किए जाने वाले जोहार शब्द आस्ट्रो एशियन भाषा परिवार से ताल्लुक रखता है। कोर्ट फीस बढ़ोतरी के खिलाफ पच्चीस हजार अधिवक्ता हड़ताल पर। Jharkhand सरकार की ओर से कोर्ट फीस बढ़ोतरी के खिलाफ राज्य के पच्चीस हजार अधिवक्ता सोमवार को न्यायिक कार्य से दूर रहे। Jharkhand स्टेट बार काउंसिल के आह्वान पर हाई कोर्ट सहित निचली अदालत में अधिवक्ता किसी भी केस में अदालत में उपस्थिति नहीं हुए। विरोध को लेकर पूर्व में बार काउंसिल ने सभी जिला बार संघों को पत्र लिखकर सूचना दे दी थी। बता दें, बार काउंसिल के चेयरमैन राजेंद्र कृष्णा ने कहा है कि राज्य सरकार की ओर से कोर्ट फीस बढ़ाया जाना अनुचित है। कोर्ट फीस में छह गुना तक बढ़ोतरी की गई है। इससे राज्य की गरीब जनता न्याय से वंचित हो जाएँगी। संपत्ति विवाद में पहले अधिकतम पचास हजार रुपये फीस जमा किया जाता था, अब उसे बढ़ाकर तीन लाख रुपए कर दिया गया है। पंकज मिश्रा जेल जाएँगे या रिमांड पर, आज फैसला। टेंडर विवाद मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान कर रही ईडी की टीम ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा से रिमांड पर पूछताछ जारी रखी है। पंकज मिश्रा को ईडी की विशेष अदालत ने छह दिनों की रिमांड पर लेने संबंधी अनुमति दी थी। छठा दिन मंगलवार को समाप्त हो रहा है। यह संभावना बन रही है कि ईडी की टीम मंगलवार को पंकज मिश्रा को रिमांड अवधि बढ़ाने के लिए कोर्ट से आग्रह कर सकती है। बता दें, मंगलवार को कोर्ट तय करेगा कि पंकज मिश्रा जेल भेजे जाएँगे या फिर ईडी की रिमांड पर जाएँगे। पूरी संभावना है कि पंकज मिश्रा की रिमांड अवधि बढ़ेगी। दरोगा संध्या टोपनो की हत्या बड़ी साजिश, सीबीआई जांच कराए सरकार, बीजेपी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने तुपुदाना में पदस्थापित महिला दरोगा संध्या टोपनो की हत्या को एक बड़े षड्यंत्र का हिस्सा बताया है। सोमवार को भाजपा के प्रदेश मुख्यालय में मीडिया से बातचीत में मरांडी ने कहा कि पहले रूपा तिर्की और अब संध्या टोपनो जैसी तेज तर्रार अफसर को कुचल कर मार दिया गया। विभिन्न माध्यमों से मिल रही जानकारी बड़े षड्यंत्र की ओर इशारा कर रही है। उन्होंने मांग की है कि इस पूरे मामले की या तो सीबीआई या न्यायिक जांच कराई जाए ताकि सारे दोषियों को कड़ी सजा मिल सके। भाजपा के 16 विधायक जेएमएम के संपर्क में, देना चाहते हैं समर्थन। Jharkhand में संभावित राजनीतिक उथल-पुथल की अटकलों के बीच सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने सोमवार को दावा किया है कि भाजपा के 16 विधायक उनके संपर्क में हैं। ये विधायक अलग समूह बनाकर हेमंत सरकार को समर्थन देना चाहते हैं। मोर्चा कार्यालय में मीडिया से मुखातिब केंद्रीय समिति सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य के मुताबिक भाजपा के विधायक अपने प्रदेश अध्यक्ष और पार्टी विधायक दल के स्वयंभू नेता से नाराज हैं। दोनों नेताओं की कार्यशैली की वजह से विधायकों में गुस्सा है। उन्होंने कहा है कि वे अपना गुट बना लेते हैं।
Jharkhand में आंसू लिपिक व स्नातक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की समय बढ़ी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने दो प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की सीमा बढ़ा दी है। इसमें Jharkhand सचिवालय आंसू लिपिक प्रतियोगिता परीक्षा तथा Jharkhand तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा शामिल है। वैसे अभ्यर्थी जो इन प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए अभी तक ऑनलाइन आवेदन नहीं भर सके हैं, उन्हें ऑनलाइन आवेदन का अवसर प्राप्त हुआ है। बता दें, Jharkhand सचिवालय आशु लिपिक प्रतियोगिता परीक्षा के लिए अभ्यर्थी अब 11 अगस्त मध्य रात्रि तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इससे पहले इस परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन 27 जुलाई तक भरे जाने थे। द्रौपदी मुर्मू बनी भारत की राष्ट्रपति। Jharkhand में सूर्य भगवान को ग्यारह मन लड्डू का भोग। महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शपथ ग्रहण के शुभ अवसर पर रांची के धुरवा में भगवान सूर्य मंदिर परिसर में श्री श्री गणेश सहस्त्रनाम एवं सूर्य भगवान को ग्यारह मन लड्डू का भोग लगाया गया। बता दें, फिर इसे प्रसाद के रूप में एचईसी कैंपस परिसर, कुछ स्कूलों तथा शहर के लोगों के बीच वितरित किया गया। पूजन का कार्य पुजारी अर्जुन पांडे, सूर्य मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष विनय कुमार, डॉक्टर कुमारी ज्योत्सना, धर्मेंद्र मिश्रा, अनु कुमारी व रूपा कुमारी द्वारा संपन्न किया गया। धन्यवाद।